हेलो अवरिवान, असलाम आलेकूम, पखेर रागले, होब एवरिबडी इस डूइंग ग्रेट, आफ्टर लॉंग ब्रेक, आइम बाग विद न्यू वेडियो, फीफा फीवर है जनाब, सबकी जुभान पर है कतर, कतार, सौरी आपको जहास की हवाज आ रही होगी, क्योंकि दरादर फ्लाइट लैंड कर रही है, और फ्लाइट टेक आफ कर रही है, तो जनाब, फीफा वर्ल्ड कप की गरज से, मैं भी कतर में मुझूद हूँ, और हमद इंटरनेशनल एरपोर्ट पे, तमाम लोग जो दुनिया के कौनिक होने से आ रहे हैं, इन्होंने लैंड करना है, इस एरपोर्ट को दुनिया का खुबसूरत तरीन एरपोर्ट होने का एजास हासल है, हमद इंटरनेशनल एरपोर्ट पर उसके अंदर के ले आउट पे मैं अलग वीडियो बनाऊंगे और बहुत जल्दे से पोस्ट करूंगी, लेकिन इस से पहले मैं आपको हमद इंट और मैं वहाँ पे नमाज के लिए गए, मैंने वहाँ बाजमात नमाज अदा की, मुझे मस्जिद के अंदर खुबसूरत आर्किटेक्चर देखने को मिला, मैंने सोचा मैं आपके साथ शेयर करते हूँ, मसाफरों की सहूलत के लिए इस एरपोर्ट पर नमाज के लिए सोला पुर्सकून और अराम दे कमरे हैं, एरपोर्ट में वाकिया लाउंड में अलग-अलग कमरे भी हैं, जिस जहां पे सब नमाज अदा कर सकते हैं, इसके अलावा टर्मिनल के बाहर, ग्राउंड फ्लोर पर एक खुबसूरत मस्जिद वाकिया है, जो के डिपार्चर और अरा जगा है, तो चलिए आपको रात का मनजर भी दिखाते हैं, कि रात को यहां पर कैसे समा होता है, तिलावत के लिए कुरान पाक की सहूलत, इसके इलावा नमाज पढ़ने के लिए खास लिबास जिससे आपका जिसम मकमल तोर पे ढाम पा जाता है, क्योंकि यहां पर खावातीन, वर्कर्स जो के एरपोर्ट में काम करती हैं, वो मुक्तलिफ लिबास में होती हैं, नमाज पढ़ने के लिए वो इस लिबास का इस्तिमाल करती हैं, और यह खावातीन की वुजू करने की जगा है, जो के मुकमल सहुलियात से आरास्ता है, तो आईए आपको टॉयलिट भी दिखाती हूँ, जिसमें टेकनॉलिजी का कैसा इस्तिमाल किया गया है, मतलब यह के हर चीज में सेंसर का इस्तिमाल किया गया है, जब आप टॉयलिट सीट से उठते हैं और अपनी तश्रीफ उठाते हैं, तो पानी का फुल फलेश खुद बखुद स्टार्ट हो जाता है, कुछ लोगों के लिए यह बलकुल नई चीज है, और अब यह देखें। और अब आपको मस्जिद से बाहर निकल कर बाहर का व्यू दिखाते हो। एरपोर्ट आते हुए यह मस्जिद एक दिलकश नजारा पेश करती है, जो के एक वाटर ड्रॉपलेट की शकल में है। जहां से लगून यानी जील और एमरी टर्मिनल का शांदार नजारा भी दिखा जा सकता है। Okay friends, hope you like the video, wait for the upcoming vlogs in Qatar. Till then, bye bye. जो जराष ड्रॉई